हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का स्वागत है। जितने भी छात्र 2025 बोर्ड के एग्ज़ाम देने वाले हैं उन सभी के लिए आप सभी का एक प्रकार का 2025 का विज्ञान का वायरल पेपर लाए हैं। इस पेपर को अदम आप तैयार कर लीजिएगा। बोर्ड के एग्ज़ाम में आपको मैक्सिमम जो प्रश्न होता है आपको इसी पेपर में से देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, जब आपको इस प्रकार से प्रश्न पत्र मिलेगा तो यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा रहता है अनुक्रमांक, यानी यहाँ पे आपको अनुक्रमांक अपना लिखना रहेगा। फिर इसके बाद यहाँ पे नाम लिखना रहेगा, ठीक है। इतना काम आपको इस प्रश्न पत्र पर करना रहेगा। अब यहाँ पे देख लीजिए, ये पेपर का सेट 824 IL है। और यहाँ पे देखिए, जो पेपर को हल करने का समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलता है और साथ में पेपर जो रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहता है। अब यहाँ पे देखिए कुछ निर्देश दिए गए हैं, जिसको आपको निर्देश यहाँ बता देते हैं। यही निर्देश आपको 2025 के बोर्ड के एग्जाम में एकदम सेम टू सेम यही निर्देश देखने के लिए मिलेगा। तो आपको इस निर्देश के बारे में पहले से नॉलेज होना चाहिए। देखिए, पहला निर्देश क्या कर रहा है कि जो प्रारंभ के पंद्रह मिनट होता है परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिया जाता है, यानी आप पंद्रह मिनट तक इस प्रश्न को पत्र पढ़ सकते हैं। साथ में देखिए अगला क्या रहता है कि प्रश्न पत्र जो होंगे दो खंडों में विभाजित होगा, खंड अ और खंड ब में विभाजित होता है। साथ में अगला निर्देश देखिए क्या है आपका कि खंड अ जो होता है और खंड ब होता है, इसमें तीन उपभाग होते हैं, एक, दो और तीन, इस प्रकार से तीन उपभाग किए रहते हैं। फिर इसके बाद अगला निर्देश है कि प्रश्न पत्र के खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न है, जिनमें सही विकल्प का चयन कर OMR उत्तर पत्रिका पर नीले, देखिए आप ध्यान दीजिएगा, नीला पेन या काला बाल पॉइंट का ही आपको प्रयोग करना रहता है। फिर इसके साथ में आपका है कि OMR उत्तर पत्र पर उत्तर देने के पश्चात यदि आप एक बार OMR सीट भर देंगे तो उसको कभी भी काटना नहीं है, न इरेजर न वाइट है, इन सभी के कदापि आपको प्रयोग नहीं करना रहता है दोबारा, ठीक है। इसीलिए जब भी आप प्रश्न को हल कीजिएगा OMR सीट भरिएगा तो बहुत ध्यान से भरा जाता है। अगला है कि खंड अ जो है इसमें बहुविकल्पी प्रश्न हेतु प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक रहेगा, यानी कि आपका जितने प्रश्न रहेंगे बहुविकल्पी सभी एक एक नंबर के रहते हैं। अगला प्रश्न, अगला देखिए निर्देश क्या है आपका कि खंड ब में वर्णनात्मक प्रश्न रहेंगे जिसे आपको उत्तर पुस्तिका पर लिखना होता है। प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके अंक निर्धारित किए गए हैं, यानी कि कौन सा प्रश्न कितने अंक नंबर का रहेगा उसके आगे निर्धारित किया जाएगा। खंड ब होगा कि प्रत्येक उपभाग के सभी प्रश्नों को एक साथ हल करना आवश्यक है। प्रत्येक उपभाग नए पृष्ठ से प्रारंभ कीजिएगा, ठीक है, इस पॉइंट को जरूर ध्यान दीजिएगा। अगला है कि सभी प्रश्न आपको करना अनिवार्य है। तो जितने मेन इंपॉर्टेंट निर्देश थे आपको बता चुके हैं। अब देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है खंड अ। इन सभी प्रश्नों को आप एकदम तैयार कर लीजिएगा। ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो प्रश्न है आपके लिए लाए हैं। तीन प्रश्नों को आप स्किप मत कीजिएगा, एकदम तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए उपभाग फर्स्ट है। अब उपभाग फर्स्ट है जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न पूछा जाएगा। इस उपभाग फर्स्ट में भौतिक विज्ञान के जो प्रश्न रहेंगे ना, भौतिक विज्ञान, इसमें भौतिक विज्ञान के प्रश्न पहले पूछा जाएगा आपसे। तो देखिए यहाँ पे क्या है, पहला प्रश्न आप ध्यान दीजिएगा और ध्यान से पढ़ के जिस प्रश्न का आंसर आ रहा है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। देखिए पहला प्रश्न क्या है कि किसी वस्तु का आभासी एवं आकार में बड़ा प्रतिबिंब बनाने के लिए कौन सा दर्पण प्रयोग करना चाहिए। यहाँ पे देखिए दिया है आभासी दिया है और साथ में दिया है यहाँ पे आकार में कैसा प्रतिबिंब बन रहा है, तो बड़ा प्रतिबिंब बन रहा है। ये किस दर्पण में ऐसा बनता है, तो आप सभी को पता है कि आपका अवतल दर्पण में बनता है। किसमें? अवतल दर्पण में। आपको पूरा डिटेल बताएंगे, आप बस ध्यान से सुनते रहिएगा। अवतल दर्पण में देखिए छह प्रकार के प्रतिबिंब बनते हैं, जिसमें से आपका लास्ट वाला जो प्रतिबिंब होता है छठवां, छठवां में आप सभी को पता है कैसा प्रतिबिंब बनता है, आभासी बनता है, ठीक है, साथ में सीधा भी बनता है और इसके साथ में क्या होता है, बड़ा बनता है। देखिए इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, आभासी बनेगा, सीधा बनेगा और बड़ा प्रतिबिंब बनता है। तो इक्कीस दर्पण में देखने के लिए मिलता है, अवतल दर्पण में। तीस प्रश्न का सही जवाब ब होगा। अब देखिए एक यहाँ पे कंसेप्ट आपको बता देते हैं कि आपके दिमाग में हमेशा एक कंफ्यूजन चलता रहता है। एक होता है उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण के द्वारा एक ही प्रतिबिंब बनता है, वो बनता है आपका आभासी बनेगा, ध्यान से सुनिएगा, आभासी बनेगा, सीधा बनेगा, लेकिन यहाँ पे छोटा बनता है। कैसा प्रतिबिंब बनता है? छोटा बनता है। लेकिन अवतल दर्पण के द्वारा आभासी बनेगा, देखिए इसके द्वारा भी आभासी बन रहा है, सीधा बन रहा है तो इसके द्वारा भी सीधा बन रहा है, लेकिन इसमें जब छोटा कहेगा तो उत्तल दर्पण सही होगा, लेकिन जब बड़ा कहेगा तो कौन सा सही हो जाएगा? अवतल दर्पण। और यहाँ पे पूछा क्या था? बड़ा प्रतिबिंब, तो कौन सा सही हो जाएगा आपका? ब वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आप एकदम ध्यान से सुन लीजिए, हमेशा उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण हमेशा कंफ्यूजन होता रहता है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, इसको भी ध्यान से एकदम पढ़िए। देखिए क्या है आपका, कह रहा है किसी वस्तु का आभासी एवं आकार में बड़ा, देखिए आकार में बड़ा प्रतिबिंब बनाने के लिए कौन सा लेंस प्रयोग करना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए, अब पहला प्रश्न आपसे पूछा था दर्पण, और यहाँ पे क्या पूछा है आपसे, लेंस पूछा है, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पे कह रहा है कि आभासी प्रतिबिंब बनना चाहिए, बड़ा बनना चाहिए, और लेंस में पूछेगा तो इसका सही जवाब क्या होगा, उत्तल लेंस होगा। अब देखिए उत्तल लेंस के द्वारा छह प्रकार के प्रतिबिंब बनते हैं। उत्तल लेंस, देखिए दर्पण और लेंस जो होते हैं एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, ठीक है। तो लेंस के द्वारा छह प्रकार के प्रतिबिंब बनते हैं। इसमें जो छठवां कंडीशन होता है, छठवां कंडीशन में देखिए प्रतिबिंब कैसा बनेगा, आभासी बनेगा इसमें आप, साथ में सीधा बनता है और क्या बनेगा, बड़ा बनेगा। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा उत्तल लेंस के द्वारा। जबकि अवतल दर्पण के द्वारा देखिए, अवतल लेंस के द्वारा केवल आपको क्या बनता है, एक प्रकार का प्रतिबिंब बनता है अवतल लेंस में। इसके द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है आभासी बनता है, आभासी साथ में सीधा बनेगा, लेकिन अब कैसा बनेगा, छोटा बनता है, छोटा बनता है। तो इस चीज़ को आप जरूर ध्यान दीजिएगा ना। तो यहाँ पे देखिए आपसे लेंस पूछेगा तो कौन सा सही जवाब होगा आपका, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जब यही दर्पण पूछता तो इसका उल्टा हो जाता, जैसे आपको पिछला वाला प्रश्न कराए थे। तो आप उस प्रश्न को दोबारा देख के इसको एकदम एक जगह लिख के इसको कन्फ्यूजन कदम दूर कर लीजिएगा। हमेशा सभी छात्रों के बीच में ऐसा कन्फ्यूजन उत्तल लेंस अवतल दर्पण, दर्पण और लेंस में हमेशा कन्फ्यूजन होता रहता है। इसको एक जगह लिख लेंगे तो आपकी कन्फ्यूजन क्या हो जाएगा, दूर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आपका तीसरा नंबर का कि आकाश के नीले रंग दिखने का कारण होता है। अब बताइए आकाश का नीला रंग किसके कारण दिखाई देता है, परावर्तन के कारण, प्रकीर्णन के कारण, या अपवर्तन के कारण, या विक्षेपण के कारण। देखिए जब आकाश का नीला रंग की बात करता है तो आकाश का नीला रंग किसके कारण दिखाई देता है, तो वो होता है प्रकीर्णन। इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, जैसे आप लोगों को पढ़ाते समय पढ़ाया गया था कि जैसे ये मान लीजिए वायुमंडल है, वायुमंडल में ये क्या है, कीड़े हैं। जब यहाँ से प्रकाश की किरण चलेगी तो ये प्रकाश के इन कणों से टकरा के क्या होता है, बिखरता है चारों दिशाओं में। तो नीला रंग का क्या होता है आपका अपवर्तन ज़्यादा, मतलब नीला रंग का प्रकीर्णन ज़्यादा होता है, जिसके कारण आकाश कैसा दिखाई देता है, नीला दिखाई देता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, प्रकाश की चाल अधिकतम होती है। आपको बताना है कि जो प्रकाश की चाल होगा ना, किसमें अधिकतम होगा, जल में, कांच में, हीरे में, निर्वात में। देखिए एक पॉइंट बस यहाँ पे ध्यान दीजिएगा प्रकाश की चाल के लिए। जो प्रकाश की चाल होता है ना, माध्यम के ऊपर निर्भर नहीं करता है, माध्यम के ऊपर निर्भर नहीं करता है, इस चीज़ को जानते रहिएगा, निर्भर नहीं करता है ना। तो प्रकाश की चाल जो होता है माध्यम के ऊपर निर्भर नहीं करता है। इसका मतलब जैसे निर्वात होता है, और निर्वात में आपको पता है कि वायु कुछ होना नहीं चाहिए, तो आपको प्रकाश का चाल किसमें अधिक होगा, निर्वात में। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, आपको पता होगा, देख लीजिए, इसको याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न पाँचवां नंबर का ध्यान दीजिए। देखिए कैसा पाँचवां नंबर का प्रश्न है। यदि तीन विभिन्न मानों के प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में समायोजित जोड़ा जाए तो सभी निश्चित रूप से एक ही मान होंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या कहा है, श्रेणी क्रम, और श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है और निश्चित रूप से एक ही मान पूछा है कि एक ही मान क्या होगा। अब ऑप्शन को पढ़ लीजिए, फिर इसके बाद इसको समझाते हैं।
प्रत्येक प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर समान होगा, प्रत्येक प्रतिरोध में उत्पन्न होने वाली ऊष्मा समान होगा, प्रत्येक प्रतिरोध में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा एक समान होगा, या उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए ये समांतर श्रेणी का मतलब होता है कि जैसे तीन प्रतिरोध या दो प्रतिरोध का ऐसे क्रम में जोड़ा जाता है, इसे क्या बोला जाता है, श्रेणी क्रम बोला जाता है। और यहाँ से एक सेल के द्वारा इसको जोड़ लीजिए, ये आर वन है, are to है, आर थ्री है, ठीक, R one, R two, R three. तो देखिए इसमें क्या होता है ना, जब एक क्रम में जुड़ा रहेगा तो धारा क्या होता है, एक में सब में धारा आपकी क्या होता है, समान बहता है। तो इसका मतलब जो धारा आई होता है समान होता है, क्या होता है, धारा समान होगा। लेकिन वोल्टेज क्या होता है, इसके कारण वी वन होता है, वी टू होता है, वी थ्री, तो वोल्टेज क्या होता है, अलग अलग होता है, भिन्न भिन्न होता है। ये आपको कई बार पढ़ाया गया है, ठीक है। अब ऑप्शन इसमें देखिए क्या होगा, एक ही मान होगा, तो कौन सा मान होगा, प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर मान एक समान होगा, नहीं ये गलत होगा, अलग अलग होता है। प्रत्येक प्रतिरोध में ऊष्मा होने वाला जो ऊष्मा होगा वो भी अलग अलग होता है, लेकिन प्रत्येक प्रतिरोध में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा एक समान होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक कंसेप्ट आपको और बता देते हैं, देखिए सभी कंसेप्ट आप डिटेल में पढ़िए। यदि समांतर क्रम में कहता है, समांतर समांतर क्रम में प्रतिरोध को जोड़ने की बात करता है, तो देखिए इसमें क्या होता है, आपका धारा जो होता है ना अलग अलग होता है, क्या होता है, अलग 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 रहता है, लेकिन वोल्टेज क्या होता है, समान रहता है। तो इस पॉइंट को भी साथ में एक जगह लिख के तुम याद कर लीजिए, ये बहुत पेपर में आपके आता है ना, तो सभी प्रश्नों का आप वही प्रश्न लाए हैं जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, और 2025 के बोर्ड के एग्जाम में आपको बता रहे हैं कि यही सभी प्रश्न आपको पूछा जाएगा। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे छठवां नंबर का, कि किसी विद्युत परिपथ में किसी प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर की इकाई होती है। अब सीधे सुनिए, अब इतना लाइन मत छोड़िए, देखिए यहाँ पे बस पकड़िए। विभवांतर की इकाई मतलब होता है कि विभवांतर का मात्रक पूछा, क्या पूछा है, मात्रक। तो विभवांतर का मात्रक क्या होता है, तो आप सभी को पता है कि विभवांतर का मात्रक वोल्ट होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा। चलिए चारों ऑप्शन के बारे में बता देते हैं, इसका सही जवाब सी है। देखिए ओम जो होता है मात्रक किसका होता है, प्रतिरोध का होता है, किसका होता है, प्रतिरोध का। एम्पियर किसका मात्रक होता है, तो धारा का होता है। वाट किसका मात्रक होता है, तो ये होता है शक्ति का, ठीक है। तो ये सभी मात्रक किसके होते हैं, आपके प्रतिरोध का मात्रक ओम, धारा का मात्रक एम्पियर, शक्ति का मात्रक वाट, और जो वोल्ट जो होता है किसका मात्रक होता है, विभवांतर का होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे ध्यान दीजिए, देखिए अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है कि एक चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र के लंबवत स्थित विद्युत धारावाही चालक पर लगने वाले बल की दिशा पूछ रहा है कि लगने वाले बल की दिशा क्या होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपका जवाब क्या होगा, तो ऑप्शन को देख लीजिए, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के समांतर होगा, चालक में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा की दिशा के समांतर होगा, इन दोनों दिशाओं के लंबवत होगा या उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए क्या बात, चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र के लंबवत स्थित विद्युत धारावाही चालक पर लगने वाले जो बल की दिशा होता है ना, इन दोनों दिशाओं के हमेशा क्या होता है, लंबवत होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है उपभाग टू। अब उपभाग टू में क्या होता है, रसायन विज्ञान के सवाल पूछा जाएगा। ठीक है, रसायन विज्ञान के आपके क्या पूछा जाएगा, सवाल पूछे गए हैं। देखिए आपका पहला सवाल इसमें आठवां नंबर का है कि एल्केनों का सामान्य सूत्र होता है। देखिए इसको बताने से पहले आपको कुछ पॉइंट बता देते हैं। एक होता है एल्केन, क्या होता है एल्केन। एक होता है एल्कीन होता है, क्या होता है एल्कीन होता है। एक होता है एल्काइन होता है, एल्काइन। देखिए एल्केन का फार्मूला क्या होता है, तो C N H two N plus two होता है, ये होता है एल्केन का। पूरा देख लीजिए एकदम। एल्कीन का होता है कि C N H two N होता है, और एल्काइन का जो होता है C N H two N minus two. इसको एकदम लिख के याद कर लीजिए, ये बहुत पेपर में आता है। Alkane C N H two N plus two, alkene का होता है C N H two N, alkyne का C N H two N minus two होता है। अब देखिए यहाँ पे एल्केन पूछा, क्या पूछा है एल्केन। तो एल्केन का फार्मूला क्या होता है, सीधे सीधे जवाब मिल गया ना। तो ये चीज़ याद रहेगा तो आपको प्रश्न को हल करने में बहुत आसानी होगा। तो इस चीज़ को आप जानते रहिए, ठीक है। तो इसको लिख लीजिएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में समजातीय श्रेणी है। अब अब आपको बताना है कि समजातीय श्रेणी इसमें से कौन सा है। ऑप्शन को ध्यान से देख लीजिए। देखिए इसमें क्या होता है ना, समजाति में जो होता है, जब दो श्रेणी देगा ना, उस दोनों श्रेणी में अंतर कितना होना चाहिए, सी एच टू का अंतर होना चाहिए। यदि जिसमें आपको सी एच टू का अंतर नजर आएगा वो समजाति श्रेणी के अंतर्गत आ जाएगा। देखिए कैसे पता करेंगे, देखिए यहाँ पे कार्बन दो है, यहाँ पे कार्बन कितना है तीन, तीन में से दो घटाएंगे तो दो को कार्बन मतलब एक कार्बन बचेगा। यहाँ पे छः गो हाइड्रोजन है, चार गो हाइड्रोजन इधर, तो छः में से चार हो जाएगा दो, यानी कि मिला कि नहीं मिला, तो इसका मतलब समजाति है। ठीक है, ये क्या है आपका समजाति। अगले ऑप्शन को देख लीजिए, सी और सी, देखिए तीन एक चार गो हाइड्रोजन है, जबकि तीन एक चार गो, तो चार हजार हाइड्रोजन बराबर घटेगा जीरो आ जाएगा, तो ये वाला ऑप्शन तो हो नहीं सकता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए सी एक हो, जबकि यहाँ पे सी दो गो, इसका मतलब कितना है सी बचेगा, एक सी बच जाएगा, घटाएंगे तो तीन एक चार गो हाइड्रोजन है, जबकि दो गो हाइड्रोजन यहाँ पे, तो घटाएंगे तो कितना हाइड्रोजन बचेगा, दो दो हाइड्रोजन बच रहा है। इसका मतलब पहला भी सही है, दूसरा भी सही है। यहाँ पे देख लीजिए दो कार्बन है, जबकि दो कार्बन यहाँ पे देखिए एक दो कार्बन है, दो कार्बन से दो कार्बन घटाएंगे जीरो, तो इस कार्बन की संख्या तो बचेगा नहीं, इसलिए ये भी ऑप्शन सही नहीं होगा। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा, पहला और तीसरा सही होगा। अब नीचे देखिए आप आपको ऑप्शन दिया है कि उपर्युक्त के संदर्भ में सही विकल्प है, पहला और दूसरा सही है, पहला और चौथा सही है, दूसरा और चौथा सही है, या पहला और तीसरा। तो देखिए कौन सा सही है, पहला और तीसरा, तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से इन सभी प्रश्नों को आपको लगाना है। देखिए कुछ वीडियो हो सकता है कि लंबा हो, लेकिन ये प्रश्न जो है आपको बहुत डिटेल में बताया जा रहा है, इसीलिए थोड़ा सा लंबा हो जा रहा है वीडियो। लेकिन आप जब एक बार डिटेल में पूरा क्वेश्चन को समझे रहेंगे ना, तो आपको क्वेश्चन किसी प्रकार से कितने भी प्रकार से घुमा के पूछ लेगा, आप उन प्रश्नों का आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। समझ में आ गया ना। अब देखिए दसवां नंबर का सवाल क्या है आपका, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा धातु ठंडे जल के साथ हाइड्रोजन गैस निकालता है, यानी हाइड्रोजन गैस आसानी से बाहर कौन निकालेगा। तो देखिए आपका तांबा दिया है, सोना दिया है, पोटेशियम दिया है या एल्युमिनियम दिया है। तो आप सभी को पता है कि जैसे आपको सक्रियता श्रेणी जब पढ़ाया गया है तो सक्रियता श्रेणी में आपको क्या बताया गया है कि जितने भी तत्व सक्रियता श्रेणी में ऊपर होते हैं, यानी जिसकी सक्रियता सबसे ज़्यादा होता है, वो ठंडे जल से हाइड्रोजन को क्या करेगा, उसको विस्थापित कर देगा। तो देखिए आप जब सक्रियता श्रेणी में पढ़ेंगे तो तांबा क्या होता है, हाइड्रोजन के नीचे आता है, तो इसलिए ये तो हाइड्रोजन को विस्थापित करेगा नहीं। सोना भी क्या होता है, सक्रियता श्रेणी में नीचे होगा, ये भी आपको नहीं करेगा। जबकि अब आप आपके ऑप्शन में बच रहा है पोटेशियम, एल्युमिनियम। तो देखिए इसमें से आपको ऑप्शन में केवल एक ही चुनना है। ये आप कौन सा चुनेंगे, सबसे ज़्यादा सक्रिय धातु कौन सा है, पोटेशियम है। तो ये क्या करेगा, जल से उसके हाइड्रोजन को विस्थापित कर देता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे पोटेशियम ना देके कुछ और देता तो वहाँ पे आप एल्युमिनियम भी ऑप्शन में लगा सकते थे, लेकिन सबसे ज़्यादा सक्रिय क्या है, पोटेशियम है, इसलिए यहाँ पर जवाब सही होगा पोटेशियम। अगला देखिए, शून्य पीएच वाला विलयन होता है, यानी कहने का मतलब जिसका पीएच मान यदि शून्य है तो उसका विलयन, उस विलयन को क्या कहते हैं, तो उस विलयन को अम्लीय कहेंगे। तो ये हो नहीं सकता है कि देखिए आपको अम्लीय के बारे में पता है कि इसका पीएच मान जो होता है सात से कम और जीरो से अधिक होता है, इन दोनों के बीच में होता है ना, तो ये हो जाता है। क्षारीय का पता है कि सात से अधिक और चौदह के बीच में होता है, तो इन दोनों के बीच में होता है तो ये क्षारीय होता है। उदासीन का पता है, उदासीन का क्या होता है, शून्य होता है। तो जिस विलयन का पीएच मान यदि जीरो होगा उसे क्या कहेंगे, उदासीन कहेंगे। इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जैसे आपको बता रहे हैं सभी ऑप्शन को ध्यान से देख के सभी प्रश्नों को आप समझ लीजिए एकदम। बारह नंबर का देखिए क्या है, कह रहे हैं कि सूर्य के प्रकाश एवं पर्णहरित की उपस्थिति में CO2 और H2O के संयोजन से निम्नलिखित में से कौन सी यौगिक बनता है। तो आपको पता है कि जब सूर्य के प्रकाश किरणें प्रकाश संश्लेषण के द्वारा क्या बनाता है, तो ग्लूकोज बनाता है। आप सभी जब इसका समीकरण पढ़े होंगे तो वहाँ पढ़े होंगे क्या बनाता है, ग्लूकोज। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, ये तो सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला प्रश्न देखिए आपको क्या है कि निम्नलिखित रासायनिक समीकरणों को पूर्ण करने में निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक प्रयुक्त होता है। अब यहाँ पे आपको इस यौगिक को पूरा करना है, यहाँ पे बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन यहाँ पे आपका भरा जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या होता है कि C S three C double O N A plus, अब यहाँ पे देखिए सी एच फोर है, N A two C O three है। तो देखिए यहाँ पे एन ए कितना एक है और चाहिए आपको कितना, और यहाँ पे यानी सोडियम कितना है, दो। जब दो सोडियम है तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे एक सोडियम आएगा ही आएगा। यहाँ पे क्या होगा, एक सोडियम यहाँ पे है और दो सोडियम यहाँ पे है, तो एक सोडियम तो यहाँ पे आएगा। अब देखिए इसमें सोडियम किसके साथ में दिया है, सोडियम सिर्फ इसके साथ में दिया है, इसलिए सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा, एन ए ओ एच भरा जाएगा। तो इस तरह आप प्रश्नों को हल कीजिएगा, ठीक है। आपको ये वीडियो कैसा लग रहा और मेरे द्वारा बताया गया टॉपिक और जो ट्रिक के माध्यम से आपको सभी सवालों को बता रहे हैं, ये कैसा लग रहा है, आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए यहाँ पे अब स्टार्ट होता है उपभाग तीन, जिसमें जीव विज्ञान के सभी प्रश्न पूछे गए हैं। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या है आपका चौदह नंबर का, कि पौधों में फ्लोएम का कार्य है। देखिए आप दो शब्द यहाँ पे आपको बताते हैं, एक पूछता है फ्लोएम, बार बार ये प्रश्न पूछा जाता है, एक फ्लोएम पूछता है, एक जाइलम पूछता है, जाइलम, ठीक है। यहाँ दो चीज़ आपको बताएंगे। देखिए ज यहाँ लेंगे और यहाँ से ल लेंगे तो कुल मिला के हो जाएगा ज और ल, मिला के दोनों के शब्द क्या हो जाएगा, जल। इसका मतलब यहाँ पे जल लिख लीजिए, ठीक है। पेड़ पौधे में क्या होगा, जल होगा, भोजन होगा, तो यहाँ पे लिख लीजिए भोजन। एक जल हो गया तो क्या करेगा, भोजन। तो इसका मतलब होता है कि फ्लोएम जो होता है भोजन का वहन करता है, जबकि जाइलम क्या होता है, जल का वहन करता है। अब ऑप्शन में देखिए पूछा क्या है, फ्लोएम पूछा है, तब देख लीजिए जहाँ भोजन या खनिज पदार्थों का वहन करने की बात होगा वही ऑप्शन होगा। यहाँ पे देखिए जल व खनिज पदार्थों का वहन करता है तो ये भोजन का करता है इसलिए नहीं होगा, वाष्पोत्सर्जन होगा नहीं। खाद्य पदार्थों का क्या करता है, स्थानांतरण करता है, तो फ्लोएम क्या करता है, खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण करता है, इसलिए इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप, पंद्रह नंबर का जो प्रश्न है क्या है कि मनुष्यों में पाचन की शुरुआत किस अंग से होता है, यानी कि आपको बताना है कि जो पाचन होता है वो कहाँ से प्रारंभ स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो देखिए आपको बताते हैं कि जैसे आप भोजन करते हैं, जैसे हम भोजन करते हैं ना, जब आप भोजन को मुंह में चबाते हैं वहीं से पाचन आपका प्रारंभ हो जाता है। कहाँ से पाचन प्रारंभ होता है, आपके भोजन जो होता है, मुख जो होता है, वहाँ से आपका भोजन प्रारंभ हो जाता है पचना। जैसे भोजन लेंगे मुंह में, उसको चबाएंगे चबाएंगे तो वहीं से भोजन का पाचन प्रारंभ हो जाता है। इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे पूछा भी है कि मनुष्य में पाचन की शुरुआत कहाँ से होता है, तो कहाँ से होता है, तो मुख से होता है, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए सोलह नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पादप हार्मोन है। आपको यहाँ पे बताना है कि पादप हार्मोन कौन सा है। अब ऑप्शन को ध्यान से पढ़ लीजिए। थायरॉक्सिन ये मनुष्य में पाया जाता है, एस्ट्रोजन ये भी मनुष्य में पाया जाता है, इंसुलिन मनुष्य में, जबकि जिब्रेलिन जो होता है आपका पेड़ पौधा में पाया जाने वाला हार्मोन है, जिसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है, यानी कि जो वृद्धि हार्मोन होता है वो कहाँ से स्रावित होता है? तो ऑप्शन देख लीजिए, थायराइड ग्रंथि से, पिट्यूटरी या पीयूष ग्रंथि से होता है, अधिवृक्क ग्रंथियों से या अग्न्याशय से होता है। तो वृद्धि हार्मोन जो स्रावित होता है तो ये आपका पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा पराग कोश के अंदर बनता है? आप सभी को तो नॉर्मल सा क्वेश्चन है, ये बार बार रिपीट होता है कि पराग कोश में क्या होता है, परागकण होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इसे याद रखिएगा। याद करने का तरीका बता दें, देखिए प है ना, ठीक, देखा प्रा है तो प्रा से यहाँ पे याद रख सकते हैं प्रा, प्रा देखिए इसमें भी लिखा है तो यहाँ भी प्रा लिखा है, तो पराग कोश से आप परागकण आसानी से याद कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए क्या है आपका बीस नंबर उन्नीस नंबर का, पुष्प का जनन अंग है। आपको जनन अंग बताना है कि पुष्प का जनन अंग कौन सा होता है। बाह्य दलपुंज होता है या दलपुंज होता है या तना होता है या जयांग होता है। तो देखिए यहाँ पर क्या होता है, जनन अंग में आपका जयांग आ जाएगा, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, वायुमंडल की ओजोन परत पृथ्वी को बचाती है, यानी कि वायुमंडल की जो ओजोन परत है, ठीक है, ओजोन परत के बारे में आप सभी को पता होगा कि ये किससे बता बचाता है। तो आप सभी को पता होगा कि ओजोन परत जो होता है पराबैंगनी किरणें जो पृथ्वी पर आता है उसे आने से रोकता है। तो ओजोन परत किससे सुरक्षा करता है, तो पराबैंगनी किरणों से। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ तक आपको बीस बहुविकल्पी प्रश्न को बहुत ज़्यादा डिटेल में बताएं। यदि आपको इसी तरह का वीडियो डिटेल में चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, सभी प्रश्नों का एकदम आपको डिटेल में बताया करेंगे, जिससे आपको प्रश्न उसी समय पढ़ाते पढ़ाते आप सभी को प्रश्न याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के प्रश्नों को आपको बता देते हैं। देखिए इक्कीस नंबर का प्रश्न क्या है आपका, देखिए यहाँ पे है कि एक मोटर बाइक पर पीछे से आ रहे किसी अन्य वाहन को देखने के लिए चार मीटर वक्रता त्रिज्या वाले एक उत्तल दर्पण लगा है। बाइक से पीछे आ रहे एक वाहन जिसकी दूरी मोटर बाइक से किसी समय आठ मीटर है, तो गणना करके बताइए कि उसका प्रतिबिंब दर्पण से कितने दूरी पर और कहाँ बनेगा। देखिए इस सवाल को जब हम बताना स्टार्ट करेंगे तो बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा। इस प्रश्न का डायरेक्ट आपको आंसर बता देते हैं, इस प्रश्न को हल करके आप इसका आंसर मिला लीजिएगा। देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा सोलह मीटर। तो आप यहाँ पे आंसर बस बता दे रहे हैं, इस प्रश्न को आप हल करके इसके आंसर को आप मिला लीजिएगा, ठीक है, कि जिससे बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो ना बने। अगला देखिए बाईसवां नंबर का कि निकट दृष्टि दोष से पीड़ित एक व्यक्ति अधिक से अधिक 80 मीटर की दूरी तक देख सकता है। गणना कीजिए कि सही दृष्टि के लिए अर्थात अनंत दूरी तक वस्तु देख सकने के लिए उसे किस प्राकृतिक तथा किस फोकस दूरी लेंस का प्रयोग करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा। देखिए ये सभी प्रश्न हम हल किए हैं इसलिए डायरेक्ट आपको आंसर बता दे रहे हैं यहाँ पे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 80 मीटर हो जाएगा। क्या होगा, 80 मीटर हो जाएगा। देखिए जितने प्रश्न बता रहे हैं सभी प्रश्नों को आप एकदम एक बार, दो बार, तीन बार एकदम हल कर लीजिए, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न आपका 23 नंबर का क्या है कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या है। फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम आप जरूर याद रखिएगा। चुंबकीय क्षेत्र में रखे विद्युतीय धारावाहिक चालक पर लगने वाला बल किन किन कारकों पर निर्भर करता है। इस प्रश्न को एकदम तैयार कर लीजिए, सभी जितने भी प्रश्न हैं एकदम इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए 24 नंबर का कि घरेलू विद्युत परिपथ की व्यवस्था को चित्र बनाकर स्पष्ट रूप से दिखाना है कि घर का विद्युत का वायरिंग कैसे होता है, उसमें क्या-क्या होता है, कौन से उपकरण लगाए जाते हैं, इन सभी उपकरणों के बारे में आपको बताना रहता है या अथवा में दिया है। इस प्रश्न कीजिए या अथवा में। देखिए अगला प्रश्न आपका किस तरह का है कि दिए गए परिपथ में कुल प्रतिरोध, सेल से प्रवाहित धारा, 0.8 ओम प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर ज्ञात कीजिए। तो देखिए एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इस प्रश्न को कई बार आप सभी को सिखा चुके हैं, बता चुके हैं। यदि फिर भी नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, इस प्रश्न को एकदम डिटेल में हल करवा देंगे, ठीक है। तो देखिए पहले का आंसर आप यहाँ पे लिख लीजिए, होगा आपका 2.3 ओम होगा। कितना होगा, 2.3 होगा ओम होगा। और दूसरे प्रश्न का आंसर जो हो जाएगा आपका 5.2 एम्पियर हो जाएगा। क्या होगा, 5.2 एम्पियर हो जाएगा। यहाँ पे इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा 4.16 वोल्ट हो जाएगा। तो ये प्रश्नों का आंसर आपको बता दिए, सभी प्रश्नों के एकदम एकदम हल करके आप आंसर अपना मिलान कर लीजिए कि आपने जो हल किए हैं उसका आंसर सटीक आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब देखिए अगला प्रश्न आपका है उपभाग 2। अब यहाँ से रसायन विज्ञान के प्रश्न यहाँ से पूछा जाएगा, जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न सभी रहते हैं। देखिए 25वां का, निम्नलिखित अभिक्रियाओं के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण आपको लिखना है कि इसका संतुलित रासायनिक समीकरण क्या होगा। जैसे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ क्रिया करेगा तो कैल्शियम कार्बोनेट और जल बन जाएगा। इसको आप तैयार कीजिए, देखिए आप इस समीकरणों को आपको कई बार बताएं, लिखवाए भी हैं, तो इसको आप याद कर लीजिए। अगला देखिए बेरियम क्लोराइड को हम पोटेशियम सल्फेट के साथ आप क्रिया कराते हैं तो बेरियम सल्फेट बनता है और साथ में पोटेशियम क्लोराइड बन जाता है। तो ये भी समीकरण आपको कराया गया है। अगला देखिए जिंक, और जब जिंक को सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ क्रिया कराया जाता है तो जिंक सल्फेट बन जाता है, साथ में हाइड्रोजन गैस आपका बाहर निकल जाता है। चलिए इसका समीकरण लिख देते हैं, एक समीकरण लिख के बताते कैसे लिखना है। देखिए जिंक हो गया, और सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four, इसको क्रिया कराना है। जब ये क्रिया करता है तो जेड एन जो होता है एस ओ फोर के साथ में आ जाता है, तो Z N S O four हो जाएगा और साथ में यहाँ से हाइड्रोजन गैस क्या होता है, बाहर निकल जाता है, एच टू ओ क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। तीसरा आपको क्या करना है कि जितना यहाँ पे दिया है सभी का समीकरण आपको लिखना है। ये कई बार आप सभी को सिखाए हैं और लिखने का तरीका भी बताया है और ट्रिक भी बताए हैं कि कैसे लिखा जाता है। अगला देखिए, सिल्वर नाइट्रेट जब जिंक क्लोराइड के साथ क्रिया करेगा तो जी सिल्वर क्लोराइड बन जाता है और जिंक साथ में क्या बनता है, जिंक नाइट्रेट बनता है। देखिए इन प्रश्नों के आंसर आपको नहीं आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, हम सभी प्रश्नों को हल करवा देंगे। ठीक है, अगला देखिए 26 नंबर का क्या है कि निम्नलिखित का कारण आपको दिखाना बताना है कि इसका कारण क्या है। अब यहाँ पे देखिए पहला है कि एक जस्ते की छड़ को कॉपर सल्फेट विलयन में डालने पर उसका नीला रंग धीरे धीरे गायब हो जाता है। ठीक है, ये नीला रंग वाला आप सभी को बताया है ना, तो इस प्रश्न को भी तैयार कीजिए। अगला देखिए, आयनिक यौगिकों के गलनांक उच्च होते हैं, तो इसका उच्च क्यों होता है ये बताना है। अब देखिए सत्ताईसवां नंबर का प्रश्न क्या है, इस पर टिप्पणी लिखना रहता है ना कि क्या होता है, उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या है, इसके दो उदाहरण देना है। तो उदासीनीकरण अभिक्रिया को बहुत अच्छे से बताया है कि अम्ल और क्षार जब आपस में क्रिया करते हैं ऐसे सिखाया है ना, तो ये आपका क्या होता है उदासीनीकरण अभिक्रिया के बारे में। साथ में भर्जन को उदाहरण सहित समझाइए, तो भर्जन क्या होता है इस पर टॉपिक को तैयार कर लीजिए। साथ में यहाँ पे देखिए अगला प्रश्न जो है आपका, निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखना है आपको। ठीक है, आपको आईयूपीएसी नाम अभी लिख के बताना सिखाना आपको बाकी है, तो उसको भी सिखा देंगे। ये जितने भी प्रश्न यहाँ पे है सभी प्रश्नों को आप एकदम तैयार कर लीजिए। ठीक है, जितने भी प्रश्न बता रहे हैं सभी प्रश्नों को एकदम तैयार कर लीजिए। अगला प्रश्न देखिए अथवा में दिया है कि निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। मिसेल क्या होता है, ये या संक्षारण क्या है इसके बारे में, या योगात्मक अभिक्रिया क्या होता है, ये सभी अभिक्रियाओं के बारे में आप बहुत डिटेल से पढ़ाया गया है, उन सभी क्रियाओं को जरूर तैयार कर लीजिए। अब देखिए उपभाग जो तीन है जिसमें जीव विज्ञान के दीर्घोत्तरीय प्रश्न है। देखिए इसमें किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, देखिए यहाँ पे पुनरुद्भवन व मुकुलन का चित्र का वर्णन करना है कि इसका चित्र बनाइए उसका वर्णन कीजिए। साथ में उनतीस नंबर का है मनुष्यों में लिंग निर्धारण प्रक्रिया का सचित्र वर्णन करना है कि लिंग निर्धारण कैसे होता है। इसके साथ में आपका है प्रका प्रकाश अनुवर्तन तथा गुरुत्वानुवर्तन को उपयुक्त चित्र की सहायता से आपको परिभाषित करना है और उसको बताना है उसके बारे में। इकतीस नंबर का जो सवाल है देखिए क्या है कि अंतःस्रावी ग्रंथियों से आप क्या समझते हैं। मानवों की किन्हीं चार अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित हार्मोन का वर्णन करना रहता है, इसके बारे में आपको डिटेल में बताना है। तो जितने भी प्रश्न बताएं सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कीजिए। अथवा देखिए परितंत्र को परिभाषित कीजिए एवं इसके विभिन्न जैविक घटकों का वर्णन सहित वर्णन करना है। ठीक है, ये जितने भी आपके प्रश्न थे एकदम वायरल प्रश्न आपको बताएं, सभी प्रश्नों को एक जगह लिखिए, सभी प्रश्नों को एकदम डिटेल में समझाएं, सभी प्रश्नों को एकदम तैयार कर लीजिए, ठीक है। इसी प्रकार के यदि आपको वीडियो चाहिए तो प्रत्येक सब्जेक्ट का आप लोगों के लिए अपलोड कर देंगे। बस आपको क्या करना है कि प्यारा प्यारा कमेंट कर देना है, साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें।